मध्य परदेश के धार जिले में करोना के बढ़ते संक्रमन वह पोजिटिव मरीजों की संख्या के बीश बुद्वार की देरात को एक रहातवाली खबर मिली है इंदोर के अरविंदो अस्पताल से धार के पहले करोना संक्रमित मरीज अलताफ खान को स्वस्त होने पर डिस्चार्ज कर दिया क्या है आपको बता दे कि 8 अप्रेल से इंदोर के अरविंदो अस्पताल में भरती अलताफ खान ने करोना से जंग जीत ली है स्वस्त होने पर सकूशल डिस्चार्ज होने वाले यह पहले मरीज है जिनकी धार में करोना वाइरस रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी इस पहले मरीज के बाद ही मरीजों की संख्या में लगातार बडोतरी हुई और करोना की चेन बनिनी शुरू हो गई थी जीले का यह पहला मरीज मुख्याले के बक्तावर मार्ग का निवासी है जिसकी रिपोर्ट आठ अपरेल को प्राप्त हुई थी पॉजिटिव मरीज को अति गंभीर मरीज की शेनी में रखते हुए इंदोर के कोविड-19 सेंटर अरविंदो रैफर कर दिया गया जिसके बाद के स्वास्ते विभाग के टीम अलताफ खान को लेने के लिए इंदोर पहुची और देड़ रात को उसे लेकर धार पहुची यहां आपको बताते चले कि अलताफ खान 14 दिन तक होम क्वारेंटाइन में रहेंगे उनकी पत्नी भी करोना पोजिटिव है जिन का भी उपचार धार में चल रहा है आपको बतादे कि धार जिले में अब तक कुल करोना मरीजों के 48 मामले सामने आ चुके हैं अब अलताफ खान करोना से जंग जीत कर धार सकुशल पहुच चते हैं मध्य परदेश से स्टेट अर्ट अमर वर्मा की रिपॉर्ट ऐसे ही लेटेस्ट पर पा वर्मालिस राजगराना काल चुक मलड युच जीत कार अपर ट शिरिफ्या लॉच बिडीन क्वीन है भी स्टी समय हुच है अबोच सेदल झाव चात हैं अब अन्यूच नंचे अंवल यॵद गारानओं ध्यूच इन डूफ्या वच्ब्स यूचें रह नश्